देश की तीन प्रमुख प्राइवेट टेलेकॉम कम्पनिया जियो, एरटल और वोड़ा फोन आइडिया ने हाली में अपने रीचार्ज प्लान महेंगे कर दिये इन तीनों कम्पनियों के प्लान में करी 25 फीसिदी तक का इदाफा हुआ इदाफा होते ही पिक्चर में आ गई एक और टेलेकॉम कम्पनी, नाम है BSNL और BSNL के पीछे लोगों का क्रेज इतनी तेजी से बढ़ा कि सोशल मीडिया से लेकर टेलेकॉम कम्पनियों की खबरों तक सिर्फ BSNL का ही बोलबाला रहता दिख रहा है सोशल मीडिया पर तो आंदोलन जैसा छिड़ गया हर कोई BSNL की तरफ अपना नमबर पोर्ट कराने की बाते करने लगा वहीं एक बार ये भी कहा गया कि सरकार का कहीं न कहीं BSNL पर ध्यान नहीं है क्योंकि जहां दूसरे प्राइवेट प्लेयर्स के पास 5G तक की स्पीड जैसी सुविधाएं हैं वहीं BSNL के पास इस समय में भी 4G की भी सुविधा नहीं है दूसरी तरफ इसका नेट्वर्ट भी काफी स्लो है ये तरीके तरीके की बाते आपके सामने BSNL को लेकर आती रहीं लेकिन BSNL कहीं न कहीं लोगों की पसंद भी बनता चला गया हम ऐसा क्यूं कह रहे हैं आपको इस पूरी रिपोर्ट में हम समझाएंगे नमस्कार आप देख रहे हैं बिस तक मैं हूँ आपके साथ अर्ण मद्ववेदी तो चली हम बताते हैं कि हम आखिर BSNL के बारे में ये सारी बाते कर क्यू रहे थे निजी कंपनियों के रिचार्ज प्लान महंगे होने के बाद BSNL के अच्छे दिन आ गए अगर ये कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा BSNL के प्रती लोगों की दिवानगी बढ़ रही है सोशल मीडिया पर हर रोज BSNL ही ट्रेंड कर रहा है और लोग निजी कंपनियों का बहिशकार करने की मांग तक करने लगे यानि की निजी कंपनियों से लोगों का मनब उठ चुका है एरटिल, जीओ, और वोड़फोन आइडिया के प्लान महेंगे होने के बाद कुछ सर्किल्स में BSNL के सिम की बिक्री में तीन गुना इजाफा हुआ है इसके अलावा लाखो यूजर्स ने BSNL में अपना सिम तक पोर्ट करा लिया है सोचल मीडिया पर हर रोज BSNL ही ट्रेंड कर रहा है और लोग निजी कंपनियों का बहिशकार करने की मांग कर रहा है एरटिल जी और वोटफोन आइडिया के प्लान महंगे होने के बाद कुछ सर्किल में BSNL के सिम की बिक्री में लगभग तीन गुना इजाफा हो चुका है एक जिले में हर रोज हो रही 500 नए सिम कार्ट की बिक्री कई रिपोर्ट के मताबिक जबसे प्राइवेट टेलिकॉम कंपनियों के रिचार्ज महंगे हुए हैं उसके बाद से BSNL के सिम की बिक्री तीन गुना बढ़ गई है इसके अलावा BSNL में पोर्टिबिटी में भी धाई गुना का इजाफा हुआ है ब्यार जारकंड सरकिल में हर रोज BSNL के 500 सिम बिक्रा है पिछले महीने ये आकड़ा हर रोज 1.500 का था इसके अलावा महस शे दिन में BSNL के पच्चिस सो नए ग्राहक बने है एकान्य रिपोर्ट के मताबिक राजस्थान में महस एक महीने में एक लाग 61,000 लोग BSNL से चुड़े हैं इसी अवदी में एटेल को 68,412 जियो को 6 लाग से जादा ग्राहकों को अलविदा कहना पड़ा अगले महीने शुरू हो रही BSNL की 4G सेवा के बारे में भी अब आपको हम बता देते हैं अगले महीने देश के तमाम हिस्सों में BSNL की 4G सर्विस शुरू हो रही है शुरूआत में ग्राहकों को फ्री में 4G सिम कार्ड भी मिलेंगे इसके अलावा मौझूदा ग्राहकों के सिम कार्ड को भी फ्री में 4G में अपग्रेट कर दिया जाएगा BSNL ने हाली में तमिलनाडू के तिरुवलूर जिले में 4G लाँच भी कर दिया है BSNL 4G के साथ बेटर कनेक्टिविटी और नेटवर्क का दावा किया जा रहा है BSNL 4G की इस लाँचिंग का फाइदा नेचिली, कोलाथूर, पहली पेट, थिरुवेर वॉयल और पैनौरी जैसे इलाकों को होगा BSNL के अधिकारियों ने इस बात के पुष्टी की है कि इसके बाद तमिलनाडू की राज़दानी चेन नई में भी 4G को रोल आउट कर दिया जाएगा क्योंकि इतने बड़े आकार में पोर्टेबिलिटी होना, प्राइवेट दिगच प्लेयर्स की तरफ से BSNL पर आना, सरकारी टेलेकॉम कमपनी पर आना, कहीं न कहीं ये जरूर दिखा रहा है कि लोगों की जेब पर जो मार पड़ी है महंगे टैरफ रेट्स के कारण, उसक करने खबरों के लिए देखते रहें बस्ता, बस्तक आपके लिए लाया है प्रेमियम मेंबर्शिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायते, जिन में मार्केट न्यूसलेटर, लाइब चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ, चैट और भी बहुत बुटी, इस प्रेमियम सब्स्क्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, बोल्ट और प्लाटिन, जिनके शुरुवात मात्र एक सो उनसर रुपे महिने से होती है, इससे जुड़ना भी चैनल पर जाए, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें, बस बन गए, आप हमारे प्रेमियम मेंबर,